वे गाईज, कैसे हैं, आप सब होपफुली सब अच्छे होंगे, तो आज हम बात करते हैं, यह घटना चक्र की बूख है, यह UPPCS, स्टेट PCS, और सम्ताइम्स UPSC के लिए भी इंपॉर्टेन बूख होती है, इसमें प्रीवियस ये क्वेस्टन के बारे में दिया रहता है, त देखिए कि यहां पर दिखा है, इंक्ल्यूट्स क्वेस्टन पेपर फ्रॉम 1992 जैनवरी 2023, इलाउंग विद यूटी PCS में जी एस क्वेस्टन पेपर्स, यह सारे इसमें पैटन है, अब हम अग्स के अगर बैक की बात कर लेते हैं, तो बैक में भी है, तिफरेंट्स बुक मुझे बात करना है तो इस की इंडेक्स पर चलते हैं, एंडेक्स पर जैसे इस इसे की देख सकते हैं, इसमें बस प्रीवियस युथ ये questions influencing history के ही हैं, फिर葉निवर इस टी के आप टापिक देख सकते हैं, Muslim invasion of India, Delhi Sultanate, Kilgji, तुगलग, Lodi Dynasty, विजयनगर अंपाईर thomas, उन वा के बाद फिर रिवोल्ट आफ 1857 है फिर मतलब इसी तरह लगा हुआ है फिर गांधियन एरा पूरा लेके आपके सब सारा टॉपिक क्लियर है इसमें UPSC के भी क्वेस्चन है मैंने इसको पहले भी बता दिया अबाउट बुक के बारे में इन्होंने बताया है अब देखिए क्वेस्चन पेपर एनलीसिस में इन्होंने बताया है आई एस एक्जाम आई एस प्री एक्जाम 2011 से 2022 के रखे हैं इसमें क्वेस्चन इन्होंने बताया है तो देखिए कितने जगह के हैं अजारखन PCS के हैं बिहार PCS के हैं राजस्थान PCS के हैं चतिसगर PCS के हैं उत्रखन PCS के हैं UP PCS तो हई है UP lower subordinate का भी है मतलब all over almost सारे एक्जाम को इन्होंने cover कर लिया है तो moving ahead मैं अगर इसमें जाने की कोशिज की है कि what was non cooperation who are who were the leaders who involved in non cooperation तो इन्होंने यहां पर clear किया है उसके बाद after that इन्होंने मतलब अपने आपको बताया है कि 2011 में PCS में यह question आया था who among the following had moved the non cooperation resolution in नागपूर session of Indian National Congress in 2020 तो आप इसको कर सकते हैं इसको मतलब चिपा के आप question को attempt कर सकते हैं उसके बाद इसका answer भी देख सकते हैं तो यह answer भी briefly explain कर दिया है अगर इसकी font की बात करो तो font ही बहुत clear है मतलब genuine book है इसका MRP 600 है आप देख सक सकते हैं MRP 600 है मैंने offline लिया था मुझे 20% off पे 450 पर मिलिया था यह 25% off मिला था मुझे तो फिर से अगर मैं एक और question की बात कर लूँ the first mass movement launched by महत्मा गांधी तो इसमें आपको option tick करने है तो non cooperation movement था तो इन्होंने यहाँ पर बताया कि चंपारन movement for indigo cultivators in 1917 was मतलब briefly बहुत अच करने तो formation of soraj party to 1923 में तो 1923 उसी तर यह थोड़ा से explain गिया फिर question है तो यह चीज मुझे थोड़ा अच्छी लगी और toppers भी recommend करते हैं कि this book is very useful for the PCS exams तो you can go with और इसका hindi version भी आता है आप English नहीं लेना चाहते है तो you can go with hindi version अगर अरो thank you so much